स्वस्थ सिद्धांत प्रसारण में आपका स्वागत है। सर्वशक्तिमान परमेश्वर पिता का धन्यवाद हो कि इस बाइबल अध्ययन माला के द्वारा हम बाइबल से ही लगातार सुधारने वाली शिक्षाओं को अपने जीवन में ग्रहण कर पा रहे हैं। बीते आठ सप्ताहों से हमारे मनन का विषय रहा है बाइबल आधारित पवित्रता। हम पवित्रता के दोनों पहलुओं पर गौर कर रहे हैं, जो धर्म विज्ञान पर आधारित है उस पर भी, और जो व्यावहारिक दृष्टिकोण है उसके आधार पर भी हम इस विषय का मनन कर रहे हैं। हमें यह मालूम रहना बेहद जरूरी है कि हम जो विश्वास करते हैं वो विश्वास हम क्यों करते हैं। ऐसा करने से हम सच्चाई को ज्यादा अच्छे से पकड़ पाएंगे और हमारे जीवन को उस सच्चाई पर खड़ा कर सकेंगे। या यूं कहूं कि अपने जीवन को उस वृक्ष के समान समझिए जिसकी जड़ें सच्चाई की चट्टान में फैली हुई हैं। इस तरीके से हम लोग मजबूती से पवित्रता को थामते हुए परमेश्वर की सहायता से आगे बढ़ते रहें। इन बाइबल अध्ययन के दौरान आपने देखा होगा कि हम बार-बार प्रश्न बनाते हैं, प्रश्न उठाते हैं और फिर बाइबल का आधार लेकर के उन प्रश्नों के उत्तर भी बाइबल से ही खोज लेते हैं। अब तक हमने इस विषय पर आठ पाठ सीख चुके हैं। Up till now we have studied eight lessons on how not to sanctify. पवित्र कैसे न बने। Lesson number one was do not depend on your strength. पहला पाठ था अपनी ताकत पर निर्भर न रहें। Lesson number two, do not forget your responsibility. दूसरा पाठ था कि अपना उत्तरदायित्व भूल न जाएं। Lesson number three was do not become sin conscious. तीसरा पाठ, अपने पाप के प्रति ही सोचते न रहें। Lesson number four, do not give excuses for failures. चौथा पाठ था अपनी विफलताओं के लिए बहाने ना बनाएं। Lesson number five, do not overlook the sin of omission. भूल चूक के पाप को अनदेखा न करें। Lesson number six, do not practice seclusion. पाठ क्रमांक छह था कि एकांत का अभ्यास न करें। Lesson number seven, do not belittle relationship. सातवां पाठ था कि रिश्तों को छोटी बात न समझें।
And last week we have studied the eighth lesson. पिछले सप्ताह हम लोगों ने आठवां पाठ सीखा था, and that was do not slack in devotional disciplines. आठवां पाठ इस प्रकार से था कि भक्ति अभ्यासों में ढीलापन न आने दे। Today we are going to study the ninth lesson on how not to sanctify. पवित्र कैसे न बने, इसके अंतर्गत आज हम नौवां पाठ सीखने जा रहे हैं, and that is do not be blinded by success. नौवां पाठ है कि सफलता पा करके अंधे ना बन जाएं। मैं फिर से दोहराता हूं, पवित्र कैसे ना बने, सफलता पाकर अंधे ना बन जाएं। प्रियो, एक अत्यंत प्रचलित विचारधारा जो मसीह लोगों में चल रही है वो बताना चाहता हूं। यदि आप किसी के जीवन में देखते हैं कि वो बहुत आशीषित जीवन जी रहा है, उसने व्यक्तिगत जीवन में बहुत सी आशीषें पाई हैं और परमेश्वर ने उसके परिवार को भी भरा पूरा हंसता खेलता रखा है, यहां तक कि उसके व्यवसाय में भी उसे बड़ी आशीषें मिल रही हैं, ये सारी बातें देख करके अधिकांश लोग यह कह पड़ते हैं कि इस परिवार से या इस व्यक्ति से परमेश्वर बेहद प्रसन्न है। मित्रों, मैं बताना चाहूंगा यह बाइबल की शिक्षा नहीं है। चाहे आप भौतिक आशीषों की बात कर रहे हैं या आत्मिक आशीषों की बात कर रहे हैं, यही सत्य है कि अगर किसी को बहुत ज्यादा आशीषित देख रहे हैं तो यह इस बात का सबूत नहीं है कि परमेश्वर उससे प्रसन्न है। बाइबल में खोलिएगा सभोपदेशक की पुस्तक और उसका सातवां अध्याय और उसके पंद्रहवें वचन में देखिए क्या लिखा है। अपने व्यर्थ जीवन में मैंने यह सब कुछ देखा है। क्या देखा है? कोई धर्मी अपने धर्म का काम करते हुए नष्ट हो जाता है और दुष्ट बुराई करते हुए दीर्घायु होता है। भलाई करने वाला भलाई करते करते भी मर गया, लेकिन बुरे काम करने वाला लंबी उम्र जी रहा है। आठवें अध्याय के चौदहवें वचन में देखिए क्या लिखा है। एक व्यर्थ बात पृथ्वी पर होती है, अर्थात ऐसे धर्मी हैं जिनकी वह दशा होती है जो दुष्टों की होना चाहिए, और ऐसे दुष्ट हैं जिनकी वह दशा होती है जो धर्मियों की होना चाहिए। मैंने कहा कि यह भी व्यर्थ है। मनुष्यों का सोचना एकदम अलग क्यों हो जाता है? क्योंकि हम अपनी सांसारिक छोटी सी बुद्धि से तुरंत दिखने वाली आशीषों को तुरंत देखते हैं और तुरंत ही बड़ी उतावलीपन में अपने निर्णय ले लेते हैं कि इसने बहुत पाया है, ईश्वर की बड़ी आशीष होगी, इसको बहुत बड़ा कुछ मिल गया, परमेश्वर की आशीष होगी। ऐसा नहीं है मेरे मित्रों।
बाइबल हमें बताती है कि यह आशीषें जो उनके जीवन में आती है, जो दुष्टों के जीवन में दिखाई दे रही हैं, ये क्षणिक बातें हैं, ये अभी की बातें हैं, ये मिट जाने वाली बातें हैं, परंतु धर्मी जन के लिए जो फल होता है, बाइबल उनको स्थायी फल या अनंत काल का फल कहती है। मैं आपको उसी अध्याय में, सभोपदेशक के आठवें अध्याय में और बारहवें और तेरहवें वचन से दिखाना चाहता हूं। चाहे पापी सौ बार पाप करे और अपने दिन भी बढ़ाए, तो भी मुझे निश्चय है कि जो परमेश्वर से डरते हैं और उसको अपने सम्मुख जानकर भय से चलते हैं, उनका भला होगा। परमेश्वर के भय में चलने वालों का अंत में भला होने वाला है। तेरहवां वचन देखिए, परंतु दुष्ट का भला नहीं होने का और न उसकी जीवन रूपी छाया लंबी हो पाएगी, क्योंकि वह परमेश्वर का भय नहीं मानता है। एक और बात को मैं यहां पर स्पष्ट करना चाहता हूं, परमेश्वर कभी भी तुरंत दंड नहीं देता है। सभोपदेशक के आठवें अध्याय के ग्यारहवें वचन में यह बात स्पष्ट होती है। लिखा है, बुरे काम के दंड की आज्ञा फुर्ती से नहीं दी जाती, इस कारण मनुष्यों का मन बुरा काम करने की इच्छा से भरा रहता है। परमेश्वर के दयालुता पर, परमेश्वर की कृपा को देखिए मनुष्यों ने किस तरीके से मरोड़ दिया है कि वो दंड की आज्ञा तुरंत नहीं दे रहा। गलत काम किए और दंड नहीं मिला, उन्हें लगा कोई नहीं देख रहा या परमेश्वर ने ध्यान नहीं दिया, और वे गलत काम करने की इच्छा से भर जाते हैं, अगली बार और भयानक काम करते हैं। लेकिन मेरे मित्रों, परमेश्वर दंड देने में विलंब करता है, वो क्रोध करने में भी विलंब करता है, इस बात का ध्यान रखें। एक और बात को अपने मन में इस बात को बांध के रख लीजिए कि परमेश्वर जो आशीष हमारे जीवन में दे रहा है, वो इसलिए नहीं दे रहा है कि हम लोग बहुत अच्छे हैं, हम लोग उसकी बातों को मानने लगे हैं, हम उसकी आज्ञाओं का पालन करते हैं, हम बड़े धर्मी हो गए, इस कारण से आशीषें मिल रही हैं, ऐसा नहीं है। परमेश्वर हमें आशीष इसलिए दे रहा है क्योंकि वो भला है। परमेश्वर हमें आशीषित करता है क्योंकि वो दयालु है, क्योंकि वो कृपा का सागर है, क्योंकि वो अनुग्रहकारी परमेश्वर है, इसलिए वो हमें आशीषें देता जा रहा है। एक और बात कहना चाहता हूं कि परमेश्वर का जो न्याय है वो भी तुरंत नहीं आता है। वो परमेश्वर न्याय करने में जल्दबाजी नहीं करता है, उतावली नहीं करता है। जो दंड के योग्य हम हैं और जो दंड हमें मिलना चाहिए हमारे पाप के अनुसार, वैसा भी दंड हम लोगों के जीवन में हम नहीं पाते हैं। यह मैं आपको भजन संहिता के 103 इस अध्याय के 10वें वचन में से बताना चाहता हूं।
उसने हमारे पापों के अनुसार हमसे व्यवहार नहीं किया। पापों को हमने किया और परमेश्वर का फिर भी अनुग्रह देखा है हमने। हमारे पाप के अनुसार अगर वो हम पर कुछ काम करता या अपना क्रोध भड़काता तो हम आज का दिन नहीं देख पाते, परंतु उसने हमारे पापों के अनुसार हमसे व्यवहार नहीं किया और न हमारे अधर्म के कामों के अनुसार हमको बदला दिया है। और यदि कोई दंड दिया भी है तो उसका माप बहुत छोटा था। हमने बड़े भयानक काम किए, लेकिन परमेश्वर ने हमें सतर्क करने के लिए, हमसे कहने के लिए कि ध्यान से चलो, हमें छोटी छोटी सी चोटें ही पहुंचाई है। मेरे मित्रों, पुराने नियम के भविष्यवक्ताओं ने यही अंगीकार लोगों से जीवन में देखा। मैं एजरा की पुस्तक में आपको ले जाना चाहूंगा और उसके नौवें अध्याय में और उसके तेरहवें वचन में देखिए क्या कहता है। उस सब के बाद जो हमारे बुरे कामों और बड़े दोष के कारण हम पर बीता है, जबकि हे हमारे परमेश्वर, तूने हमारे अधर्म के बराबर हमें दंड नहीं दिया, वरन हम में से कितनों को बचा रखा है। मतलब मृत्युदंड के लायक थे, ऐसे भयानक और गंदे काम किए थे कि मर जाना चाहिए था, लेकिन फिर भी परमेश्वर की कृपा हुई और उसने बचा करके रखा और ऐसा कोई दंड नहीं दिया जिसमें हम लोग मिट जाते। एक और बात को बड़े ध्यान से सुनिएगा, केवल आशीषें ही नहीं हैं जो हमारे अच्छेपन के कारण ना आती हैं, बल्कि हमारे जीवन में जब हम विजय भी होते हैं तो ऐसा मत सोचना कि मैं परमेश्वर के सामने बहुत अच्छा चलने लग गया इसलिए मैं अपने जीवन में जयवंत होता जा रहा हूं, मैं बड़ा धर्मी हो गया हूं इसलिए जय पर जय प्राप्त करते जा रहा हूं। ऐसा नहीं है, परंतु कई बार तो यूं होता है कि हमारे दुश्मनों की बुराई के कारण हम जयवंत हो जाते हैं। मैं आपको व्यवस्था विवरण की पुस्तक में से और उसके नौवें अध्याय में से यह बात बताना चाहता हूं। व्यवस्था विवरण नौ और उसका चौथा और पांचवा वचन। जब तेरा परमेश्वर यहोवा उन्हें तेरे सामने से निकाल चुके, तब यह न सोचना कि यहोवा तेरे धर्म के कारण तुझे इस देश का अधिकारी होने के लिए लेकर के आया है। घमंड मत करना, ऐसा मत सोचना कि तो बहुत अच्छा है, बहुत धर्मी है, किंतु उन जातियों की दुष्टता ही के कारण यहोवा ने उनको तेरे सामने से निकाल दिया है। मेरी खूबी के कारण नहीं, परंतु उन लोगों की बुराई, उनकी दुष्टता उन पर आ पड़ी और परमेश्वर ने उनको खदेड़ डाला और फिर ये लोग उस देश में आगे बढ़ पाते हैं। परमेश्वर कह रहा है घमंड न करें। पांचवें वचन में लिखा है, तू जो उनके देश का अधिकारी होने के लिए जा रहा है, इसका कारण तेरा धर्म या मन की सिधाई भी नहीं है। तेरा परमेश्वर यहोवा जो उन जातियों को तेरे सामने से निकालता है, उसका कारण उनकी दुष्टता है। प्रियो, एक और बात ध्यान से सुनिएगा आत्मिक वरदानों के संबंध में। यदि आपने अपने जीवन में बहुत सारे आत्मिक वरदान पा लिए हैं तो इस भ्रम में मत रहना कि मैं बहुत अच्छी चाल चलने लगा हूं इसलिए परमेश्वर मुझे आत्मिक वरदानों से भर रहा है। कुरिन्थुस की कलीसिया को अगर आप देखेंगे तो मालूम पड़ेगा कि यह कलीसिया में सांसारिकता और संसार की अभिलाषाएं भरी पड़ी थीं, अलग-अलग प्रकार के गलत काम कर रहे थे, लेकिन फिर भी यह वो कलीसिया है जिनमें परमेश्वर ने अपने बहुत सारे वरदान दिए रखे हैं। मेरे साथ खोलिएगा पहला कुरिन्थी और उसका पहला अध्याय और उसका सातवां वचन। देखिए क्या लिखा है। कुरिन्थुस की कलीसिया को लिखा है, किसी वरदान में तुम्हें घटी नहीं और तुम हमारे प्रभु यीशु मसीह के प्रकट होने की बाट जोते रहते हो। देखिए दो बातें लिखी हैं कुरिन्थुस की कलीसिया के लिए। एक तो ये कि तुम्हें किसी वरदान में घटी नहीं है, कहने का मतलब सारे वरदान तुमको मिले हैं, सारे वरदान की भरपूरी तुम्हारे पास में है, और साथ ही साथ तुम प्रभु यीशु के दूसरे आगमन की बाट भी जो रहे हो। ऐसा प्रतीत होता है जैसे बहुत आशीषित कलीसिया है, लेकिन ऐसा नहीं है। उसी के आगे में देखिए क्या लिखा है तीसरे अध्याय के तीसरे वचन में, क्योंकि अब तक तुम शारीरिक हो, तुम में अब भी डाह है और झगड़ा है, तो क्या तुम शारीरिक नहीं हुए और क्या तुम मनुष्यों की रीति पर नहीं चलते हो? कितने कड़क शब्दों में परमेश्वर के वचन इनको डांट रहे हैं। अभी तक शारीरिक हैं, आत्मिक वरदानों से तो भरे गए, कोई आत्मिक वरदानों की घटी नहीं, लेकिन फिर भी शरीर की लालसाएं इनके जीवन से नहीं निकली है। यदि इस सत्य को हम लोगों ने ठीक रीति से नहीं समझा है मेरे मित्रों, तो पवित्र जीवन जीने की इच्छा भी हम नहीं कर पाएंगे। यही अवस्था पुराने नियम के लोगों में हमें दिखाई देती है। होशे नबी की पुस्तक में चलिए और उसके चौथे अध्याय में आइए। होशे का चौथा अध्याय और उसके सातवें वचन में से बताता हूं। जैसे वे बढ़ते गए वैसे ही वे मेरे विरुद्ध पाप करते गए। कितने दुख की बात है कि परमेश्वर हमें उन्नति करने देता है, बढ़ने देता है, आगे को बढ़ने देता है परमेश्वर, लेकिन फिर भी उसके बाद लोगों में पाप भी बढ़ता जा रहा है, परमेश्वर का विरोध बढ़ता जा रहा है, परमेश्वर के लिए निरादर बढ़ता जा रहा है। लिखा है वैसे वैसे वे मेरे विरुद्ध में पाप करते चले गए हैं।
पौलुस प्रेरित इन्हीं शब्दों को देखिए किस तरीके से और अधिक स्पष्ट करके कह रहा है। रोमियो के पत्री उसका छठवां अध्याय और उसके पहले और दूसरे वचन में, तो हम क्या कहें? क्या हम पाप करते चले जाएं कि अनुग्रह बहुत हो? अब अनुग्रह हो रहा है, हो रहा है, हो रहा है, इसका क्या मतलब है कि हम पाप पर पाप करते चले जाएं? मेरे मित्रों, पांचवें अध्याय के बीसवें वचन में स्पष्ट लिखा है, जहां पाप बहुत हुआ वहां अनुग्रह भी उससे कहीं अधिक हुआ। परमेश्वर का अनुग्रह हम पर हो रहा है, इसका यह मतलब नहीं है कि हमने बहुत भलाई का काम किया है। बाइबल बता रही है पाप बढ़ गया इसलिए अनुग्रह भी बढ़ा दिया गया। ध्यान रखिएगा, अपने जीवन को लगातार हमें तौलने की आवश्यकता है। एक और बात पर ध्यान दीजिएगा, और यह बात बेहद गंभीर है। संभव है कि हम अपने जीवन में आत्मिक अभ्यासों को बराबर करते जा रहे हैं। हम लोगों ने पिछले पाठ में यही सीखा था कि भक्ति अभ्यासों में ढीलापन न लाएं, और मैंने चार भक्ति अभ्यास आप लोगों को बताए थे कि इनमें हम लोगों को कायम रहना है। बाइबल मनन करना है, प्रार्थना करना है, संगति करना है। इस प्रकार से अगर हम भक्ति अभ्यासों में बड़े अच्छे से बंधे हुए हैं तो भी हम इस बात का सबूत उनको नहीं रख सकते हैं कि परमेश्वर हमसे बेहद प्रसन्न है, क्योंकि हम इनमें बड़े मजबूती से आगे बढ़ते जा रहे हैं। मेरे साथ में निकालिएगा पहला कुरिन्थी और उसका दसवां अध्याय और उसके पहले पांच वचनों में देखिए क्या लिखा है। हे भाइयों, मैं नहीं चाहता कि तुम इस बात से अनजान रहो कि हमारे सब बाप दादे बादल के नीचे और सब के सब समुद्र के बीच से पार हो गए, और सबने बादल में और समुद्र में मूसा का बपतिस्मा लिया, और सबने एक ही आत्मिक भोजन किया, और सबने एक ही आत्मिक जल पिया। ये सारी बातें क्या हैं? ये सारी बातें आत्मिक अभ्यासों को बता रही हैं जिसमें उन लोग भरपूर थे, निपुण थे, सब कुछ करते आ रहे थे। लेकिन पांचवें वचन में देखिए क्या लिखा है, परंतु परमेश्वर उनमें से बहुतों से प्रसन्न न हुआ, इसीलिए वे जंगल में ढेर हो गए। परमेश्वर इतनी सारी बातों को जो वो करते आ रहे थे उसके बावजूद उनसे अप्रसन्न था। इसीलिए आत्मिक अभ्यासों को अगर हम बराबर करते भी आ रहे हैं तो ऐसा मत समझ जाना कि इनके द्वारा हमने परमेश्वर को प्रसन्न कर दिया। ये सारी आत्मिक बातें जो हैं या अभ्यासें जो हैं ये परमेश्वर को प्रसन्न करने वाली नहीं हैं।
और यह बातें केवल एक ऐतिहासिक ब्यौरे के रूप में नहीं लिखी गई है, परंतु मेरे और आपके लिए सीधी चेतावनी है। दसवें अध्याय के छठे वचन में देखिए कैसा लिखा है, ये बातें हमारे लिए दृष्टांत ठहरी कि जैसे उन्होंने लालच किया वैसे हम बुरी वस्तुओं का लालच ना करें। ग्यारहवें वचन में लिखा है, ये सब बातें जो उन पर पड़ी दृष्टांत के रीति पर थी और वे हमारी चेतावनी के लिए जो जगत के अंतिम समय में रहते हैं लिखी गई हैं। ये सारी बातों को अब ध्यान में रख करके अपने जीवन को पवित्रता की ओर सही तरीके से लेकर के जाना है। इसीलिए मित्रों, आज का पाठ हमें यही बता रहा है कि सफलता पा करके हमें अंधे नहीं हो जाना है। एक और बात मैं आपसे कहना चाहता हूं, अपने पाप को ढांकने के लिए, उसे छुपाने के लिए सेवकाई को कुछ लोग बढ़ा देते हैं और उनको ऐसा लगता है कि हमारे सेवा के काम बढ़ेंगे, धार्मिकता के दिखने वाले काम बढ़ेंगे तो हमारा पाप छुप जाएगा। इसके लिए मैं आपको पहला शमूएल और उसके पंद्रहवें अध्याय में लेकर के चलता हूं। परमेश्वर ने राजा शाऊल से कहा था, अमालेकियों से युद्ध करना है और जब तू अमालेकियों से युद्ध करेगा तो उनको पूरा के पूरा नाश कर देना है। क्या पुरुष और क्या स्त्री और क्या बच्चे और क्या जानवर, जो भी तुझे अमालेकियों में मिले वो सबका सब तू नाश कर देगा। परमेश्वर की इस आज्ञा को सुनने के बाद वो जब युद्ध पर गए, वहां जाकर के देखा कि बड़ी अच्छी अच्छी चीजें हैं, बड़े अच्छे अच्छे जानवर हैं, मोटे मोटे और पाले पोसे दूध देने वाले, न जाने ऐसे बहुत सारी कुछ चीजें दिख गई। उनको उन्होंने नहीं मारा। बाइबल में लिखा है उन पर बड़ी कोमलता दिखाई और उनको लेकर के आ गए। अब जब लेकर के आ गए हैं, उनसे परमेश्वर की आज्ञा के विरुद्ध पाप हुआ है। अब उसको ढांकने के लिए कुछ बात चल रही है। अब शमूएल भी रास्ते में हैं और शाऊल यहां पर यज्ञ की तैयारी कर रहे हैं, बलिदान के लिए वो तैयारी कर रहे हैं। और देखिए शमूएल आकर के शाऊल राजा से सीधे पूछता है, ये बकरियों का मेमियाना, ये गाय बैलों का रंभाने की आवाज कहां से आ रही है? तो झूठ बोलता है, मैंने तेरे परमेश्वर के लिए वहां से अच्छे अच्छे जानवरों को लेकर के आया है, अभी हम बलि चढ़ाएंगे। लेकिन परमेश्वर का भविष्यवक्ता, प्रभु का जन उसकी आंखों में देख करके कहता है कि क्या परमेश्वर होम बलियों से और मेल बलियों से उतना प्रसन्न होता है जितना कि अपनी बात के माने जाने से? और शाऊल राजा सही नहीं पाया गया। यह वो दिन था जिस दिन उसको राजपद से परमेश्वर ने हटा दिया था और दूसरा राजा उनके लिए नियुक्त हुआ था। इसी प्रकार की घटना मैं आपको यहूदा के लोगों में से बताता हूं। अपने आप को बचाने के लिए, अपने पापों से बचने के लिए लोग क्या करते हैं कि कुछ भलाई का काम करके दिखाते हैं, ऐसा लगता है जैसे कि बड़े धार्मिकता के काम में लगे हैं। यिर्मयाह की पुस्तक उसका सातवां अध्याय और तीसरे वचन के आगे, सेनाओं का यहोवा जो इज़राइल का परमेश्वर है यूँ कहता है, अपनी अपनी चाल और काम सुधारो, जब मैं तुमको इस स्थान में बसे रहने दूँगा। तुम लोग यह कहकर झूठी बातों पर भरोसा मत रखो, यही यहोवा का मंदिर है, यही यहोवा का मंदिर है, यही यहोवा का मंदिर है। मंदिर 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 करने लगे ये लोग, इसीलिए कि उनका जीवन बड़ा गंदा था। सामने दिखाने लगे कि हमको परमेश्वर के मंदिर की बहुत पड़ी है, लेकिन परमेश्वर कहता है जो हृदय का जांचने वाला है, तुम्हें मन फिराने की आवश्यकता है। मेरे मित्रों, पवित्र जीवन जीने की बजाय लोग धार्मिक अनुष्ठानों को करना चाहते हैं। परमेश्वर हृदय को जांचता है, वो सब कुछ देख सकता है। अपने पाप को छिपाने के लिए धर्म के काम न किया करो, परंतु हां, ये सारी बातें जरूरी भी है। इन सबको बंद करके सो भी नहीं जाना है। ऐसा करने से और भी ज्यादा पाप में हम गिर पड़ेंगे। अपने पाप को पहले पूरी तरह से हमें हल करना है और उसके बाद फिर सेवकाई में लग जाना है। आप राजा दाऊद के जीवन से देखिए, राजा दाऊद के जीवन में आप जानते हैं कि बड़ा भयानक पाप हुआ था और उस पाप के साथ में वो दो वर्ष तक जीता रहा, लेकिन परमेश्वर के सम्मुख के समय में खड़ा नहीं हो पा रहा था। भजन संहिता के इक्यावन में वो अपने पश्चाताप को लेकर के खड़ा है, मेरे अपराधों को मिटा दे, मेरा अधर्म दूर कर, मेरा पाप छुड़ाकर मुझे शुद्ध कर, और मेरा पाप निरंतर मेरे आँखों के सामने रहता है। मैंने केवल तेरे विरुद्ध पाप किया है, मेरा मुख मेरे अपना मुख मेरे पापों की ओर से फेर ले, मेरे सारे अधर्म के कामों को मिटा डाल, मेरे अंदर शुद्ध मन उत्पन्न कर, अपने किए हुए उद्धार का हर्ष मुझे फिर से दे और उदार आत्मा देकर मुझे संभाल। क्यों? तब मैं अपराधियों को तेरा मार्ग सिखाऊँगा और पापी तेरी ओर फिरेंगे। प्रभु यीशु ने बड़े सरल शब्दों में यूहन्ना रचित सुसमाचार के पंद्रहवें अध्याय के दूसरे वचन में इस बात को और सरल बताया है और वहाँ पर यह कहा है कि जो डाली मुझमें बनी तो रहती है पर फल नहीं लाती, उसे मैं काट डालता हूँ ताकि आग में झोंकी जाए। और जो डाली मुझमें बनी रहती है और फल लाती है उसे मैं छांटता हूँ ताकि वो और फले। हाँ प्रियो, चाहता हूँ कि आप सिद्धता के सिद्धांत के जाल में फंस ना जाए। यह सिद्धांत क्या कहता है? जब स्वयं सिद्ध नहीं हो तो भैया प्रचार क्यों करते हो? लोग इस प्रकार से अगर आपसे कहें तो आपको लगेगा हाय सचमुच में मैं तो पापी मनुष्य हूं, मैं कैसे कर सकता हूं? लेकिन बाइबल आपको सिद्ध होकर के प्रचार करने के लिए नहीं बोलती। बाइबल में लिखा है परमेश्वर केवल अपने लिए साफ सुथरे पात्रों को ढूंढ रहा है। कौन है जो मसीह के लिए तैयार होता है? कौन है जो उसकी सेवा के लिए अपने आप को खड़ा करता है? और परमेश्वर उस पात्र को लेकर के शुद्ध पवित्र और फिर आगे चलकर सिद्ध भी करता है। दूसरा तीमुथियुस दूसरा अध्याय और उसके इक्कीसवें वचन में लिखा है, यदि कोई अपने आप को इनसे शुद्ध करेगा तो वह आदर का बर्तन और पवित्र ठहरेगा और स्वामी के काम आएगा और हर भले काम के लिए तैयार हो जाएगा। समाप्त करने से पहले एक चेतावनी भी देना चाहता हूं, इसीलिए कि परमेश्वर तुरंत दंड नहीं देता है और न ही अपने वरदान वापस लेता है। भजन संहिता के उन्नीसवें अध्याय में ग्यारह, बारह, तेरह आप पढ़ेंगे तो पता लगेगा हमारे जीवन में ये शैतानी बातें एकदम से नहीं आ जाती हैं, हम पर यूँ ही हावी नहीं हो जाती हैं। ये शुरू होती हैं छोटी-छोटी त्रुटियों से, फिर गलतियों का रूप लेती हैं, पाप का रूप, और बाद में घोर अंधकार का। एकदम ऐसा पाप हो जाता है जिसमें से बाहर निकलना कठिन लगे। यही बात शिमशोन के जीवन में मैंने देखा कि पहले तो वो एक वेश्या के पास में गया, बाद में दलीला से प्रेम किया, और तो और पलिश्ती उस पर तीन बार चढ़ करके आए थे। जब उसने झल्ला करके उठा और उनको खदेड़ दिया, उस समय उसको सतर्क हो जाना था, लेकिन फिर भी वो सतर्क नहीं हुआ। बाद में वो अपने आप को खो देता है, अपनी ताकत को खो देता है, परमेश्वर के दिए हुए उस सामर्थ को खो देता है। वास्तव में उसने अपने अभिषेक को खुद खोया था। उसका अभिषेक क्या था कि वो परमेश्वर का नाजीर है, उसे अपने आप को पवित्र रखना चाहिए था। उसने कई कई तरीकों से अपने आप को अपवित्र किया और परमेश्वर ने जब उसे छोड़ दिया तो उसे पता भी नहीं लगा। मेरे मित्रों, परमेश्वर के पवित्रता के साथ, उसके अभिषेक के साथ में न खेलें। हमारे जीवन में जो सफलताएँ दी हैं ये उसकी अपनी अपार कृपा के कारण है। How not to sanctify, do not be blinded by success. सफलता पा करके अंधे न हो जाएँ। परमेश्वर आप सबों को आशीष दे।